हाँ नर्सिंग भूजा आप बैठ जाएं जैसे की बरसाथ में प्रैमरी स्कुल की छट बैठ जाती है उसी परे बैठ जाएं आप हाँ आप आजाएं बैठ जाएं बैठ बैठें बैठे सर कुछ पन्तियां आप सबके लिए छे मैं रखकर आजानी पुजारी जी को मैं आवाज देना चाहूंगा आप सबका आदेश है कभी भी आईने को टूटने का डर नहीं होता कभी भी कुछ पन्तियां जो मन्चों से हटके आप सब के बीच मैं सुनाना चाहता हूं मन्चों के लटके जटके से आप सब वाकिफ हैं अब वो दोर खत्म हो गया कभी ही हम बढ़ जान भी आप आप अपनी कुरसी ढूंड लेते हैं ये आपका हुनर मुझे बहुत पसंद आया कभी भी आइने को तूटने का डर नहीं होता जहां वालों के हाथों में अगर पत्थर नहीं होता तो अगर तालिय बजाएं ताकि लगे कि हम देखिए जो तालिया हैं जब यहां से हम लोग लोड़ते हैं तो लिपापा तो बीबी के हाथ में चला जाता है जब हम सब तनहाई में होते हैं तो आपकी तालियों के उलजाए हम लोगों को उर्जवानित करते हैं कभी भी आइने को तूटने का डर नहीं होता जहाँ वालों के हाथों में अगर पत्थर नहीं होता अगर तुम घर से निकलो तो बुजर्गों की दोड़ा ले लो मेरे भाई कोई भी हादसा कहकर नहीं होता अगर तुम घर से निकलो तो बुजर्गों की दोड़ा ले लो मेरे भाई कोई भी हादसा कहकर नहीं होता खुशी के वास्ते उस घर का हर कोना तरस्ता है कि जिस घर में कभी मा बाप का यादर नहीं होता खुशी के वास्ते उस घर का हर कोना तरस्ता है और एक छोटे कलमकार से बहुत बड़ा शेर आप सुनें और उसकी आप हिफाज़त करेंगे मुझे ये विश्वास है कि खुशी के वास्ते उस घर का हर कोना तरस्ता है कि जिस घर में कभी माबाप का आधर नहीं होता बना लो मौं का शेशे का चाहे संग मरमर का महबत के बिना कोई मुकमल घर नहीं होता बना लो मौम का, शेशे का चाहे संग्मर्मर का, महबत के बिना कोई मुकमल घर नहीं होता और अहरावरा की धर्ती से, पूरी दुनिया के नाम एक पेगाम मैं देना चाहूंगा, मिध्रेश गमरी कि बना लो मौम का शिसे का चाहे संग्मर्मर का महबत के बिना कोई मुकमल घर नहीं होता लगाने आग निकले हो मगर इतना समझ लेना कोई मजभब हो और इंसान से बढ़कर नहीं होता लगाने आग निकले हो दगाने आग निकले हो मगर इतना समझ लेना कोई मज़भ हो वह इंसान से बरकर नहीं होता और भूतनात के चरणों में एक शिर जिसने मुझे बहुत मशहूर किया कि कोई मज़भ हो वह इंसान से बरकर नहीं होता हुनर देवत्य का व्यक्तित्य में होना जरूरी है महद विश्पान करने से कोई शंकर नहीं होता हुनर देवत का आगतित्व में होना जरूरी है महद विश्पान करने से कोई शंकर नहीं होता सभी के सामने इसर जुकाया मत करो मिथलेश सभी के सामने इसर जुकाया मत करो मिथलेश चमकने वाला हर पत्थर यहां गवहर नहीं होता चमकने वाला हर पत्थर यहां गवहर नहीं होता चमकने वाला हर पत्थर कोई असली नमाजी है कोई पक्का पुजारी है इस देश में सब के अपने अपने दावे हैं लेकिन उससे पहले मैं जरूर आपसे आगरह करूंगा इस देश की तरफ से कि अब मतदान आने वाला है आप सब जरूर जाईएगा अब मतदान जरूर कीजिएगा इस महापरो में जरूर भाग लीजिएगा मेरी बात का समर्थन आप इस मंच के माधम से मैं कहना चाहूंगा एक वाज़ोरदार कानियों से आगए और शांती पुर्वक महबत का महावल कायम रहे इसलिए ये मुशायरा और ये कभी समेलन आज एकादसी के रंग भरी महोसों पे ये आयोजित किया गया इसका यही उद्स है कि समाज में समरस्टा पहले समाज में एकता को बल मिले और हम सब जाएं तो जरूर से जरूर इस महावल में हम भाग लें मैं ये कह रहा था कि कोई असली नमाजी है कोई पका पुजारी है तो फिर वो कौन है इंसानियत का जो शिकारी है तो फिर वो कौन है इंसानियत का जो शिकारी है अगर इंसान दिख जाए तो बतलाना मेरे यारो यहां तो जो भी मिलता है बुखारी है तिवारी है अगर इंसान मिल जाए तो बतलाना मेरे भाई यहां तो जो भी मिलता है बुखारी है तिवारी है तुम्हारे इमरान भाई तुम्हारे दिल में क्या है अब तुम्ही जानो मेरे भाई हमें तो जान से भी ये जमीने हिंद प्यारी है हमें तो जान से भी ये जमीने हिंद प्यारी है कभी तो सुब्ह मिखलेगी इसी उमीद में मिखलेश अंधेरों से मुसलसल चरागों की जंग जारी है अंधेरों से चरागों की जंग जारी है और इसी क्रम ने अभी फागुन की बात चल रही थी और तमाम बाते चल रही थी मनवा के अंगना में सपना फुलाईन नयन के आकासे हो धन्वा टकाईन छने छने डोला थो हिया उत पाती पिपरा के जैसे की डोलेला पाती उतरले हो सरगी बेखा रंगोली अजब भईया होली गजब भईया होली अजब भईया होली गजब भईया होली इजो पढ़िया का होली यतरिया का होली गवा नगरिया सहरिया का होली इबुर्वा का होली सयनका का होली मारत हो मटकी जवनका का होली धरम भैया होली करम भैया होली जात माने न कौनो सरम भैया होली देखा इस सब कर बनल हो हम जोली अजब भैया होली अजब भैया होली अजब भैया होली अजब भैया होली अजब की बेला देखें पकड़ा के पकड़ी हो धरा धरावल मचल हुए भर गाओं भागा भगवल छटका के छटकी तब पटका के पटकी भैल कपारे पे खाली पतनहर के मटकी पतरकी मटकी के पतरकी मलत हो गोर्की के धैधै सवर्की सर्धा के पानी में घोर के सनहिया दुलाहवा पे डाला थो नौकी दुलहिया का दादा दादी तका ना ना नानी भैल सरहो आना नवहियन का चानी नभावा नभासूर नप शसूर चिन्हाई पोर पोर भागुन में सबकर रंगाई अधात नहें छाती बढ़ा निकलागे लह सुरा देवर्संग भाओजी का ठिठोली कनकिया तूनों बनावे रंगोली अजब भैयक भयया पॉली अजब भैया होली अजब भयया होली साम का वक्त है और मेरी ये चन पंक्तियां आप सब सुने all पूर ज dalते हैं चाहँ प्रिया औधिया हूली देखे ये तो बारान से 25 तारीक आने वाला था जिसमें प्रकास जी भी है लेकिन आप सब क्या देश से मैं आप सब के बीच में एक बार जोदार तालिया बजाएं ट्रेन तो छुटी गई अब पांच बजे वाली ट्रेन पकड़ेंगे हम कि अजब भाईया हो ली गजब भाईया हो ली शाम की बेला अजब हाल देखा गजब हाल देखा कटथो मलाई तरी माल देखा जब हाल देखा गजब हाल देखा कटत हो मलाई तरी माल देखा छनत हुए बूटी चढ़त हुए गोला पीपी के सबही भयल बंभोला और उसके बाद छनत हुए बूटी चढ़त हुए गोला पीपी के सबही भयल बंभोला के हूँ अपने दादा के मंत्री बतावे, के हूँ अपने चाचा के संत्री बतावे, के हूँ भयल हो कलक्टर के नाती, के हूँ सिपहिया इंस्पेक्टर के साथी, एक-एक से रामा बनवले हो जोड़ी घुरहो के देखा बनल हो करोडी, गुरहो के देखा बनलो करोडी खर्दा थो के हूँ जमीने बधारी परधाने के देथ के हूँ गारी परधाने के देथ के हूँ गारी परधाने के हूँ देखा लगी से पानी पियावे के हूँ देखा पानी आग लगावे बात बाते में देखा भयल लोला लोली पिशकारी के जगहा चले लागल गोली अजब भया हो ली गजब भया हो ली अजब भया हो ली आखरी पंक्तियां दौरदार बाज़त हो नेह के दौरदार बाज़त हो धोलक मजीरा गली गली उड़त हो नेह का अभीरा सरा अगरो छुटल हो कबीरा रमायन स अवल भयल हो जोगीरा घुरात होए मिस्री बोलात होए बानी बहवन पे देखा चड़ाल हो जवानी पितहिया के कको बोलत होए बोली अजब भईया हो ली अजब भईया हो ली एक बाद योडा तालिया बजाएं